नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। कन्या राशि 11 नवंबर से 14 नवंबर 2021, तीन सावधानियां। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कन्या राशि वाले जातकों के लिए 11 नवंबर से लेकर 14 नवंबर 2021 तक का समय कैसा रहेगा, यानी कि 11 नवंबर, 12 नवंबर, 13 और 14 नवंबर कैसा रहेगा। इन चार दिनों में कौन सी विशेष सावधानियां रखने की ज़रूरत है। तो यदि आप कन्या राशि के जातक हैं तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें, साथ ही वीडियो को लाइक करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए सबसे पहले दिन की शुरुआत कर लेते हैं। तो कन्या राशि के जातकों, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि से दिन की शुरुआत होगी और अंत दसवीं तिथि से होगी। और चंद्रदेव की बात करें तो चंद्रमा मकर राशि, कुंभ राशि और मीन राशि में गोचर करेंगे, यानी कि कन्या राशि के जातकों चंद्रमा आपके पंचम भाव, छठे भाव और सप्तम भाव पे, यानी 14 नवंबर को दोपहर डेढ़ बजे मीन राशि पे आपके सप्तम भाव पे छठे भाव से गोचर कर जाएंगे। तीन भाव पे सक्रिय रहेंगे। सूर्यदेव तुला राशि पे, तुला राशि पे तीन ग्रहों की युति बनी रहेगी इन चार दिनों में, जैसे कि मंगल और बुध की भी युति रहेगी, तो बुधादित्य राजयोग का निर्माण भी होगा। वहीं बृहस्पति और शनि की भी युति बनी रहेगी आपके पंचम भाव पे। राहु वृषभ में रहेंगे तो केतु वृश्चिक में रहेंगे। तो ये थी कुछ ग्रह गोचरीय स्थितियां। अब इन्हीं के आधार पर जानेंगे कन्या राशि के जातकों की आपके लिए 11 नवंबर, 12, 13 और 14 नवंबर कैसा रहेगा, इन चार दिनों में कौन सी विशेष सावधानियां रखनी है, सभी पहलुओं के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। चाहे आपका करियर हो, नौकरी, बिजनेस, व्यापार, कारोबार हो, दाम्पत्य जीवन, वैवाहिक जीवन, प्रेम संबंध, लव लाइफ और स्टूडेंट के लिए स्वास्थ्य और पारिवारिक जीवन। तो चलिए सभी सबसे पहले बात कर लेते हैं कन्या राशि के जातकों आपका करियर कैसा रहेगा, बिजनेस व्यापार कैसा रहेगा इन चार दिनों में। तो कन्या राशि के जातकों निश्चित तौर पे कहा जाए तो इन चार दिनों के दरमियान आपके करियर में कुछ उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे, क्योंकि पंचम भाव को यानी कि दस, ए, ग्यारह नवंबर के दिन पंचम भाव पे रहेंगे चंद्रमा और रात्रि को चले जाएंगे आपके छठे भाव पे चंद्रमा। तो यहाँ से चूँकि कुछ शत्रु विरोधी गतिविधियों से भी थोड़ी सी परेशानी तो होगी, लेकिन आपको करियर में आपके साथ जो काम करने वाले हैं कन्या राशि के को, जो आपके साथ स्टाफ के लोग हैं, उनके साथ विशेष सावधानी बरतने की ज़रूरत होगी। आपके जो वरिष्ठ अधिकारी हैं, प्रोफेशनल अधिकारी आपके हैं, उच्च अधिकारी हैं, वो आपके काम में थोड़ी सी अड़चने पैदा कर सकते हैं, आपके काम से असंतुष्ट हो सकते हैं, थोड़ी सी आपको ध्यान रखना होगा। यानी विवादों से दूरी बना रखना होगा, काम पर फोकस बना के रखना होगा, करियर में ज़्यादा से ज़्यादा आपको ध्यान रखना होगा। किसी भी तरह की लापरवाही आपको कन्या राशि को नहीं करनी होगी, क्योंकि एक भी लापरवाही करते हैं तो आपको परेशानियों में आप पड़ सकते हैं। तो कन्या राशि के को अगर हम बिजनेस, व्यापार और कारोबार की बात करें तो बिजनेस, व्यापार और कारोबार में भी थोड़ा सा उतार चढ़ाव आपके लिए बना रहेगा। यहाँ पर कहीं पर भी निवेश ना करें। निवेश करने से पहले आप एक्सपर्ट से सलाह लें और आप बड़े बुजुर्गों से सलाह लें, और विशेषकर आप जैसे कि लॉटरी सट्टा से कन्या राशि को आपको 11 नवंबर से 14 नवंबर के बीच कहीं पर भी निवेश नहीं करना है।
लॉटरी सट्टा से आपको बच के रहना है, इन क्षेत्रों में ज़्यादा से ज़्यादा निवेश ना करें। हाँ, अगर आपने पहले से शेयर मार्केटिंग में या फिर आपने ज़मीन प्रॉपर्टी में निवेश किया हुआ तो आपको लाभ होगा, लेकिन नए सिरे से कहीं पर भी आपको निवेश करने की ज़रूरत नहीं होगी। कन्या राशि के को आपका जो रुका हुआ फंसा हुआ धन होगा, हालांकि दस परसेंट मिलने की संभावना बनी हुई है, लेकिन फिर भी कन्या राशि के को आपको विशेष सावधानियां भी रखने की ज़रूरत होगी। खासकर इस समय आप किसी को उधार कर्जा न दें, चाहे कोई आपका करीबी हो, रिश्तेदार हो, कोई भी हो, किसी को भी आप उधार कर्जा देने से बचें। कन्या राशि के को इसमें आप गाड़ी वाहन का भी प्रयोग कम करें। गाड़ी वाहन में विशेष सावधानियां बरतें, वरना चोट चपेट दुर्घटनाएं या फिर दिक्कतें आ सकती है। सर में चोट या फिर पैरों में मोच आने की संभावना बनी हुई है। स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां भी आपको देखने को मिलेगी, इसलिए आपको थोड़ा सा ध्यान देकर चलने की आवश्यकता होगी कन्या राशि को, यानी कि सतर्कता बरतने की जरूरत होगी आपको इन चार दिनों में। ग्यारह नवंबर से लेकर चौदह नवंबर 2021 तक कन्या राशि को आपको इसमें विवादों से भी दूरी बनाए रखना होगा। और यहाँ पर बात करें स्टूडेंट के लिए तो देखिए विद्यार्थियों के लिए भी विशेष रूप से पढ़ाई लिखाई पर फोकस करना होगा, घूमने फिरने से बचना होगा। ज़्यादा से ज़्यादा आपको ध्यान अपने पढ़ाई लिखाई के प्रति आपको देना होगा, घूमने फिरने से बिल्कुल भी बचें। और इस समय आप कहीं पर भी निवेश करने से बचें, उधार लेन देन करने से बचें। पारिवारिक जीवन की बात करें तो कुछ समस्याएं, कुछ उलझनें पैदा हो सकती है। पारिवारिक मुद्दे जो अनसुलझे हैं उनमें आप यानी कि थोड़ी सी उलझनें देखने को मिलेगी। पैतृक संपत्ति में कुछ मतभेद हो सकता है, थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा। कहीं पर भी आप किसी भी प्रकार के विवादों से बनाए यानी विवादों से दूरी बना के रखने की ज़रूरत होगी। अगर हम दाम्पत्य जीवन साथी की बात करें तो जीवन साथी के साथ भी किसी बात को लेकर अनबन हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर चंद्रमा चौदह नवंबर को दोपहर आपके बारह सप्तम भाव यानी कि सातवें भाव पे गोचर करेंगे, तो यहाँ पर थोड़ा सा आपके जीवन साथी के साथ, आपके पार्टनर के साथ किसी बात को लेकर अनबन हो सकती है, या फिर कोर्ट कचहरी के मामलों में भी कुछ उलझते हुए नजर आएंगे। हालांकि संतान की तरफ से खुशखबरी मिल सकती है, संतान की तरक्की से आपका मन प्रसन्न रहेगा, लेकिन फिर भी आपको अपने जीवन साथी के साथ अगर बेहतर करना होगा तो उनके साथ बेहतर तरीके से पेश आना होगा, उनकी जज्बातों का समझना होगा, मान सम्मान करने की ज़रूरत होगी और उनकी ज़रूरतों को पूरा करने का प्रयास भी करना होगा। लव लाइफ की बात करें तो कन्या राशि के को लव पार्टनर के साथ आप शादी विवाह की चर्चाएं कर सकते हैं, शादी विवाह का ऑफर दे सकते हैं। हालांकि ये समय उपयुक्त नहीं कहा जा सकता, इसलिए थोड़ा सा धैर्य बना के चलने की आवश्यकता होगी। जल्दबाजी में कोई भी कदम उठाते हैं तो परेशानी में आप पड़ सकते हैं, इसलिए थोड़ा सा आपको ध्यान रखने की ज़रूरत होगी। जल्दबाजी में कोई भी कदम आप ना उठाएं। कन्या राशि के जात को निश्चित तौर पे अगर इस समय आप सामाजिक क्षेत्र में कोई महत्वपूर्ण काम करने जा रहे हैं तो यहाँ पर थोड़ी सी आपको बेइज्जती या, या यूँ कहें तो अपमान का सामना करना पड़ सकता है किसी के द्वारा। कोई आपके पीठ पीछे बुराई भी कर सकता है, थोड़ा सा आपको धैर्य बना के रखना होगा। हालांकि क्रोध से बचना होगा। आज राजनीतिक क्षेत्र से भी जुड़ाव और लगाव बन सकता है। कन्या राशि के को निश्चित तौर पर कहा जाए तो ग्यारह नवंबर से लेकर चौदह नवंबर के बीच आप राजनीतिक क्षेत्र से कुछ महत्वपूर्ण काम, जिम्मेदारियां बढ़ेंगी, लेकिन घर परिवार के लिए भी आपके लिए बड़ी जिम्मेदारी और जवाबदारी बढ़ सकती है। यात्राओं के योग बन रहे हैं कन्या राशि के को, इसलिए इन चार दिनों में यात्रा करते समय अपनी कीमती चीज़ की देखरेख जरूर करें, क्योंकि हमने पहले कहा कि तीन सावधानियां रखनी है।
तो आपको अपने कीमती चीज़ की देखरेख जरूर करना है, विशेष सावधानी रखें, वरना आपका कोई कीमती चीज़ खोने का या फिर चोरी होने का डर बना रहेगा। इसलिए यात्रा करते समय अतिरिक्त सावधानी बरतने की ज़रूरत है, खासकर गाड़ी वाहन से सावधानी बरतें। विदेश में जा रहे हैं तो वहाँ पर नई जॉब लगने की अगर संभावना के लिए तलाश कर रहे हैं या फिर आप नए बिजनेस व्यापार को करने के लिए संभावना की तलाश कर रहे हैं तो आपको थोड़ा यहाँ पर मेहनत करने की आवश्यकता होगी और ज़्यादा से ज़्यादा आपको यानी कि फोकस करना होगा अपने काम के प्रति। घूमने फिरने से बचना होगा और दोस्तों के साथ एंजॉय करने से भी आपको बचना होगा। तो कुल मिला के कहा जाए तो कन्या राशि के जातकों ये जो चार दिन रहेंगे आपके लिए थोड़ा सा संघर्षपूर्ण रहने वाले हैं, थोड़ी सी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, लेकिन आपको अपने पड़ोसियों के साथ संबंध बेहतर करने के लिए ज़रूरत भी होगी। और यहाँ पर देखा जाए तो दूर दराज के रिश्तेदारों से मेल मिलाप हो सकता है, मान सम्मानी व्यक्तियों का आना जाना होगा और किसी बड़ी कंपनी से ऑफर हालांकि अगर आप प्रयास करेंगे तो आएगा, लेकिन आपको प्रयास करना पड़ेगा। नई जॉब की तलाश कर रहे हैं मिथुन कन्या राशि के को, तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा। किसी भी तरह की कोई भी लापरवाही आपको कन्या राशि को नहीं करनी होगी। काम करते समय आपको अतिरिक्त सावधानी बरतने की जरूरत होगी। वाणी पे कंट्रोल बना के चलना होगा कन्या राशि को, और वाणी पे कंट्रोल के साथ साथ यानी कि आप कहीं पर भी कोई भी शब्द बोलेंगे तो सीमित मात्रा में ही बोलने की ज़रूरत होगी। विशेषकर तीन सावधानी आपको रखने की ज़रूरत होगी इन चार दिनों में कन्या राशि के जातकों। तो कन्या राशि के जातकों ये था आपके लिए ग्यारह नवंबर, बारह नवंबर और तेरह और चौदह नवंबर 2021 का राशिफल, यानी कि इन चार दिनों का राशिफल। तो दोस्तों कमेंट में ज़रूर अपना सुझाव लिखिएगा और जय माता दी या जय शनिदेव लिखिएगा और साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिएगा। जय श्री।